ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको vat purnima से संबंधित जानकारी दे रहा हूँ। दो दिन की इस बार vat purnima पड़ रही है। आपको इस दिन एक धागे का उपाय कर रहा है और आप सभी जानते हैं कि vat purnima पर धागे का विशेष महत्व है। vat purnima के दिन सुहागिन महिलाएं माता पार्वती, भगवान शिव तथा सत्यवान सावित्री की पूजा करती हैं। इस दिन सुहागिन महिलाएं वट वृक्ष की पूजा करती हैं और वहाँ पर एक कच्चा सूत बांधती हैं। किस प्रकार से बांधना है अपनी इच्छा बोल करके आपकी पुत्र धन की मनोकामना अवश्य पूरी होगी। देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, भगवान विष्णु का पूजन करना है, उनके सामने संकल्प पूर्वक सत्यनारायण की कथा करनी है। संकल्प ले लें कि प्रभु मैं सत्यनारायण का व्रत कथा कर रहा हूँ, पूर्णमासी का व्रत रखूँगा, आप मेरे ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बना रखें। जिन महिलाओं को पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है या जिनको धन की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, घर में अशांति रहती है, उनको इस दिन भगवान शिव का अभिषेक जरूर करना चाहिए और भगवान को सफ़ेद पुष्प और खीर का प्रसाद जरूर अर्पण करना चाहिए। इस दिन आपको एक धागा लेना है, सूत का धागा ले ले, पीला या सफ़ेद सूत का धागा, कच्चे सूत का धागा लेना है और जिनको भी परेशानी आ रही है उसके ऊपर से सात बार वो धागा उसार देना है। उसारने के बाद भी एक दीपक भी आपको ले लेना है। वट वृक्ष के नीचे जाना है, सबसे पहले वो दीपक जला देना है। दीपक जलाने के बाद में आपको वहाँ पर बटकेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए और साथ ही भगवान शिव माता पार्वती का ध्यान करते हुए प्रार्थना करनी है और उसके बाद वो कच्चे सूत का धागा वहाँ पर लपेट देना है। कच्चे सूत का धागा आपको वट वृक्ष से सात बार लपेट देना है और दीपक जला देना है, मीठा चढ़ा देना है। आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, कुंभ और मीन राशि, ये राशियां इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाले हैं। तो आपको इस प्रकार से उपाय करना है, कच्चे सूत का धागा एक लपेटना है, फिर देखना कितनी जल्दी आपकी इच्छा पूरी होगी। और जिनके भी किसी भी कार्य में रुकावट आ रही है वो ये, ये उपाय जरूर करें। साथ ही भगवान शिव और सत्यनारायण पूजा करें, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी।